लोगों को राहत मिल सकती है। Chhattisgarh में आसानी चक्रवाती तूफान का असर देखने को मिल सकता है और इसका असर सबसे ज्यादा बस्तर संभाग जिले में होने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण से आने वाली हवा लगातार Chhattisgarh की तरफ बढ़ रही है, जिसने 24 घंटे में सुकमा, दंतेवाड़ा, बस्तर, नारायणपुर, कोंडागांव समेत आसपास के अन्य जिलों के एक दो स्थानों पर भारी बारिश के साथ अंधड़ चलने की संभावना जताई है। मामले में सहायक मौसम विज्ञान से बातचीत की हमारे सहयोगी स्वप्निल गौरखेड़े ने।
असनी तूफान अभी आंध्रा तट के करीब है और उसके असर से Chhattisgarh में भी कहीं ना कहीं मौसम में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। गर्मी से राहत लोगों को जरूर मिली है। हमारे साथ सहायक मौसम वैज्ञानिक है, उनसे बात करेंगे। सर, असनी तूफान अभी कहां पर स्थित है और Chhattisgarh में उसका क्या असर रहने वाला है?
असनी तूफान अभी बंगाल के खाड़ी पे ही बना हुआ है। उसके प्रभाव से साउथ Chhattisgarh में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ जो है बूंदाबांदी होने की संभावना है और उसके प्रभाव से टेम्परेचर में ये दो से तीन डिग्री टेम्परेचर में गिरावट आएगी सामान्य से। और अभी टेम्परेचर जो है थर्टी नाइन के आसपास है। आज जो है टेम्परेचर जो है थर्टी एट के आसपास रहने की संभावना है और उसको उसका जो है प्रभाव जो है जगदलपुर, कोंडागांव, नारायणपुर, बीजापुर, दंतेवाड़ा इन जिलों में जो है रहेगा।
तट से टकराने के बाद क्या स्थिति रहने वाली है?
अभी तो कह नहीं सकते, तट में टकराने के बाद जो है आगे बढ़ेगा। अभी मतलब अभी टकराया नहीं है, उससे आगे बढ़ने के बाद जो है टकराने की संभावना है।
बिल्कुल, हमारे साथ सहायक मौसम वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया कि असनी तूफान अभी धीरे धीरे आंध्रा तट की ओर आगे बढ़ रहा है और जैसे ही ये तट से टकराएगा तो उसका Chhattisgarh में कहीं ना कहीं आंशिक असर जरूर देखने को मिलेगा। बूंदाबांदी साउथ Chhattisgarh में के कई हिस्सों में शुरू हो चुकी है और आने वाले समय में भी एक दो दिन ऐसी स्थिति बनी रहेगी। कैमरामैन इकराम कुरैशी के साथ स्वप्निल गौरखेड़े, INH news, Raipur.